Hello everyone, welcome to Delta Academy. मेरा नाम है रंजन और जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि आरआरबी की तरफ से असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी का एक शॉर्ट सा नोटिफिकेशन जो है वो आ चुका था। प्रीवियस डे पर ही मैंने इसका वीडियो भी किया हुआ था, आप लोगों ने देखा भी होगा कि शॉर्ट नोटिफिकेशन था और बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिटी इसके अंदर नहीं हो रही थी कि इसमें डिटेल में क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड होगा, किस बेसिस पर सिलेक्शन होगा। तो आज के इस वीडियो में डिटेल्ड नोटिफिकेशन जो है वो रेलवे की तरफ से जारी हो चुका है। इस नोटिफिकेशन से जो जो इन्फॉर्मेशन निकल के आता है, एलिजिबिलिटी से लेकर के या फिर इसमें एज क्राइटेरिया या जो भी अदर क्राइटेरियाज या एग्जामिनेशन पैटर्न जो है, ये सारी चीज़ों का पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो टिल the end देखिएगा इस शॉर्ट से वीडियो को और आपको मैं पूरा इसका इन्फॉर्मेशन डिटेल बताता हूँ। देखिए, डिटेल सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिस है RRB JE का, जिस पर कि ये लोगों ने ये सभी अलग अलग जो आरआरबी के जो बोर्ड्स हैं, रेलवे रिक्रूटमेंट के जो बोर्ड्स हैं, उनके आधार पर सभी जो इनके जो जोन्स जो डिवाइडेड हैं उसके आधार पे ये लोगों ने वैकेंसी का जोन वाइज बताया हुआ है। ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट की रिक्रूटमेंट आई है। शुरुआत में ही मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आईटीआई वाले कैंडिडेट जो है वो भी एलिजिबल हैं, यहाँ पर बी बीटेक और डिप्लोमा किए हुए कैंडिडेट जो हैं वो भी एलिजिबल हैं। तो ध्यान से देख सकते हैं आप पूरे वीडियो को टिल the end. चलिए, तो यहाँ से हम लोग यहाँ से इसके डिटेल जो है उनको चेक करते हैं। सबसे पहली बात तो ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन जो है वो है बीस जनवरी का। ठीक है, बीस जनवरी यानी कल से आपको इसका एप्लीकेशन जो है ये ओपन होता हुआ मिल जाएगा। क्लोजिंग डेट जो है वो उन्नीस फरवरी का है। इस ड्यूरेशन पर आपको फॉर्म जो है वो फिलअप करना है। करेक्शंस के लिए आपको अलग से विंडो जो है वो बीस फरवरी और उनतीस फरवरी के ड्यूरेशन पर बीच में दिया जाएगा। Assistant loco pilot pay level की बात करें तो लेवल टू का uh, यहाँ पर सेवन सी पी सी के हिसाब से लेवल टू पर ही आता है। इनिशियल पे आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ के आसपास रहेगा। मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन और एज क्राइटेरिया अट्ठारह से तीस साल तक के कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर एलिजिबल होते हैं इसके लिए अप्लाई करने के लिए। ठीक, टोटल वैकेंसीज की बात मैं आपको बता दूं कि five thousand six hundred ninety six seat to be exact यहाँ पर मेंशन किया गया है आरआरबी की तरफ से। ठीक है, अभी जोन वाइज डिटेल जो है वो भी इसके अंदर मिलेगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे फर्स्ट थिंग, तो आप अपने प्रीफर्ड जोन के हिसाब से उस पर्टिकुलर जोन की वेबसाइट ओपन करके उसके थ्रू जा करके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, तो आप जिस भी जोन से अप्लाई करना चाह रहे हैं, एक पर्सन एक ही जोन से अप्लाई कर सकता है, that is the most important thing. तो आप इसका फॉर्म वैसा फिलअप कर सकते हैं। Then इसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ही फिलअप होगा इसमें, ये भी इंपॉर्टेंट है। Then ये फॉर्म फिलअप करने के ड्यूरेशन पे देखिए, यहाँ पर जो एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूँ ना, तो एग्जामिनेशन जो है आपके दो बेसिक पार्ट शुरुआती देखेंगे तो दो पार्ट्स में है, सीबीटी वन और सीबीटी टू के फॉर्मेट में। ठीक है, सीबीटी वन जो है वो आपको क्लियर करना होगा। क्लियर मतलब आपको मेरिट लिस्ट में आना होगा उसके लिए, जिसमें कि पंद्रह गुना students as per the required vacancy of any particular zone, उसके हिसाब से फिफ्टीन टाइम्स स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा, फिफ्टीन टाइम्स ज़्यादा स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा फॉर सीबीटी टू। तो मेरिट लिस्ट में उस हिसाब से हमको जगह बनाना बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए ठीक है, इसके बारे में और डिटेल आपको मैं बताऊंगा। अभी और ध्यान से देखते हैं इसमें और क्या क्या चीज़ें आपके काम की दी हुई है।
यहाँ पे अगर बात करें, देखिए तीन बेसिक स्टेज आपको यहाँ बताए हुए हैं, C B T one, C B T two, C B A T और आखिरी में फिर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है वो तो है ही है। तो ये क्या क्या स्टेजेस हैं इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। चलिए ठीक है, तो आ, सबसे पहले बात करें सबसे पहले बात करें यहाँ पे जनरल फिटनेस की, मेडिकल स्टैंडर्ड्स की। तो ए वन कैटेगरी का मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे मांगा हुआ है, मतलब सिक्स बाई सिक्स का आपका विजन जो है वो without glasses with fogging test जो है, आ, इस हिसाब से आपका डिस्टेंस विजन जो है उसके बारे में पूछा हुआ है। नियर विजन और ये सब जो कलर विजन, बाइनोकुलर विजन का जो टेस्ट है वो भी आपको क्वालिफाई करना होगा यहाँ पे। दूसरा चीज़, आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके जो रेलवे का मेडिकल मैनुअल है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसके हिसाब से समझ सकते हैं कि आप उस मेडिकल स्टैंडर्ड्स को क्वालिफाई कर रहे हैं कि नहीं। यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो मेंशन्ड है W W W dot Indian railways dot G O V dot in, ठीक है। इस वेबसाइट पर आकर के आप ये चीज़ चेक कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट नेशनैलिटी, ठीक है, और उसके बाद कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन अगर देखें तो अट्ठारह से तीस साल तक नॉर्मली अलाउड है as on first of July twenty twenty four, ठीक है। अब कैटेगरी वाइज अगर बात करें तो S C and S T category के कैंडिडेट्स को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन है, बाकी ओ बी सी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन। और U R E W S के हिसाब से या एक्स सर्विसमैन में एक्स सर्विसमैन में ओ बी सी या एन सी एल के लिए या एक्स सर्विसमैन में S C and S T का रिलैक्सेशन गिवन है यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। Then इसके बाद और इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात कर लेते हैं जरा यहाँ पे। ये तो रिलैक्सेशन की बात हो गई, ठीक। अब बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है इसके बारे में क्या बताया हुआ है आपको? एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको एनेक्सर ए पे बताया हुआ है, उस हिसाब से आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन जो है वो आ, ये रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। यहाँ इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि जो भी आपका प्रिस्क्राइब्ड जो भी आपका प्रिस्क्राइब्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए या सिर्फ परसुइंग वाले स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, ये देख लीजिएगा। क्लियरली यहाँ पे पॉइंट बी पे लिखा हुआ है candidates must already have the prescribed educational technical qualification from the recognised university या institute as on the last date उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस फॉर सबमिशन ऑफ, मतलब लास्ट डेट से पहले का आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीटेड चाहिए। तो अगर आप फाइनल ईयर में हैं और आप पढ़ाई आपकी ऑनगोइंग है तो ये मेक श्योर करना होगा आपको कि आप उन्नीस फरवरी से पहले आपकी डिग्री कंप्लीशन हो रही है या नहीं। अगर हो रही है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर उसके बाद का है तो फिर यहाँ पर क्लियरली इस पॉइंट के हिसाब से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, यहाँ लिखा भी हुआ है those awaiting the results of their final examination of the prescribed educational technical qualification should not apply. Clearly ये दो पॉइंट्स के भीतर इन्होंने इस डाउट को क्लियर कर दिया, तो मुझे लगता है ये वाला पॉइंट आप सबको क्लियर हो गया होगा। बात करें एग्जामिनेशन फीस की, तो यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फीस जो है वो चार्ज किया जा रहा है, ठीक है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो फीस है वो चार्ज किया जा रहा है for appearing in the first stage of C B T. तो ये इसका एग्जामिनेशन फीस है। बाकी जो रिलैक्सेशन है वो अलग से है, इधर ये देख सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए अब इसके बाद मोड ऑफ पेमेंट जो है ये भी ऑनलाइन है पूरा, इसको भी आप देख सकते हैं। Then इसके बाद रिजर्वेशंस जो है वो वर्टिकल रिजर्वेशंस और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशंस के बारे में गिवन है अलग अलग कैटेगरी वाइज। और हम लोग डिटेल पे चलते हैं, कुछ काम काम की डिटेल जो है वो आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एक कैंडिडेट एक ही रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए, मतलब एक ही फॉर्म जो है वो फिलअप करेगा यहाँ से। अब देखिए इसमें ना क्या क्या प्रोसेस है, ये फॉलोइंग स्टेजेस रहेंगे। सबसे पहले आपका स्टेज वन रहेगा सी बी टी वन का, then उसके बाद सेकंड स्टेज है फॉर सी बी टी टू, फिर उसके बाद सी बैट टेस्ट है, ठीक है। सी बैट टेस्ट जो है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। फिर उसके बाद docu document verification and medical examination, तो इन स्टेजेस से होते हुए आपका सिलेक्शन होगा, ये ध्यान रखिएगा। जिसमें से पहला वाला स्टेज जो है ये आपको जो आप इसको ये पेपर दिलाएंगे, इसके जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसके हिसाब से जितनी वैकेंसी है उसके पंद्रह गुना लोगों को बुलाया जाएगा सी बी टी टू के लिए। सी बी टी टू फिर क्वालिफाई करके आपको सी बैट पे आना पड़ेगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देंगे। अभी इसका और डिटेल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए इसमें क्या है, एग्जामिनेशन शेड्यूल ऑफ वेन्यू जो है वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट के हिसाब से मिल जाएगा। जिस जोन के आर आर बी के हिसाब से आपने फॉर्म भरा होगा उस जोन के अकॉर्डिंग आपका एग्जाम सेंटर जो है रहेगा। फर्स्ट स्टेज जो रहेगा वो स्क्रीनिंग टाइप का रहेगा, short listing of eligible candidate for C B T two, ठीक है, उनके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स और मेरिट के हिसाब से होगा फर्स्ट स्टेज का, ठीक है। और फर्स्ट स्टेज का सी बी टी वन का जो मार्क्स रहेगा उसको फाइनल जो मार्क लिस्ट बनाने के लिए, फाइनल सिलेक्शन की मार्क लिस्ट बनाने के लिए उसको यूज़ नहीं किया जाएगा, वो खाली आपको बस क्लियर करके स्टेज टू पे जाना है, that is the main thing. तो ये पहला स्टेज का सी बी टी का पोर्शन हो गया। अब सी बी टी वन में क्या आएगा, क्या चीज़ के लिए प्रिपेयर करना है आपको, देखिए आपको सबसे पहले साठ मिनट्स के हिसाब से प्रिपरेशन रखना है कि साठ मिनट यानी कि एक घंटे का पेपर रहेगा, पचहत्तर क्वेश्चन इसके अंदर रहेंगे at one mark per question, ठीक है, पर क्वेश्चन का आपको एक मार्क्स मिलेगा, हर गलत आंसर का वन थर्ड मार्क्स जो है वो डिडक्शन होगा, ठीक है। Uh, ये uh, जो सी बी टी है इसके बारे में देख लेते हैं। मिनिमम पास परसेंटेज भी दिया हुआ है कि you are के लिए चालीस परसेंट होना चाहिए, you are और ई डब्ल्यू एस के लिए, ऐसे सबका मिनिमम क्वालिफाइंग परसेंटेज तो दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसमें रहेगा क्या, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, कहाँ से, मैथमेटिक्स के अंदर से, तो मैथमेटिक्स का ये पूरा पोर्शन आपको गिवन है। Then उसके बाद मेंटल एबिलिटी का क्वेश्चन रहेगा, एनालॉजीज हो गए, सिलोजिज्म हो गए, है ना, जम्बलिंग, वेन डायग्राम, इन सब से रहेगा। Then इसके बाद जनरल साइंस का पोर्शन है और जनरल अवेयरनेस का पोर्शन है। इतना मिला करके आपका part one C B T one complete होता है, ठीक है। तो ठीक है, इसके क्वेश्चंस सेवेंटी क्वेश्चंस आप बनाएंगे। फिर जब आप सेकंड स्टेज पे पहुंचेंगे तो सेकंड स्टेज का क्या सिस्टम रहेगा, देखिए सेकंड स्टेज जो है आर आर बी वाइज आपके जोन वाइज वहां पर आपको सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ कैंडिडेट जो है वो फिफ्टीन टाइम्स रहेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया as per the vacancy against each R R B, ठीक। पैटर्न और सिलेबस क्या रहेगा वो देख लीजिए। सेकंड स्टेज दो पार्ट में रहेगा, पार्ट ए और पार्ट बी, ठीक। टोटल ड्यूरेशन जो रहेगा वो दो घंटे और तीस मिनट का रहेगा। टोटल क्वेश्चन एक सौ पचहत्तर रहेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है, इसको ध्यान से समझिएगा आप।
पैटर्न वगैरह का डिटेल एकदम प्रॉपर दिया हुआ है, आप इसको यहीं से समझ लीजिए, बहुत बढ़िया रहेगा। आपको ढाई घंटे का समय मिलेगा एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। दो पार्ट में डिवाइड रहेगा आपका पेपर। पार्ट ए जो है उसके लिए नब्बे मिनट और सौ क्वेश्चन, पार्ट बी के लिए आपको साठ मिनट मिलेगा और पचहत्तर क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़ेगा। हर करेक्ट आंसर का वन, हर रॉन्ग आंसर का वन थर्ड मार्क्स जो है वो रिड्यूस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा वहां से, ठीक है। अच्छा, और देखते हैं, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क्स जो है वो तो खैर होगा ही इसके अंदर। पार्ट ए के लिए minimum pass percentage for eligibility आपको वो भी दिया हुआ है, ठीक है। अब एक चीज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। जो पार्ट ए में आप जो मार्क्स स्कोर करेंगे वही आपके final selection, final mark list के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। इस रिक्रूटमेंट के आगे के स्टेज में आपको भेजने के लिए यही मार्क्स इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। पार्ट बी जो होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, ठीक है। Part B will be of qualifying nature. तो पार्ट ए में है क्या क्या चीज, देखिए, मैथमेटिक्स का पोर्शन रहेगा, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का पोर्शन रहेगा जो आप प्रिपेयर करते हैं ऑलरेडी, SSC JE वगैरह के लिए भी प्रिपेयर करते हैं। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, ये बड़ा काम का चीज है, ये जो सी पॉइंट दिया हुआ है this is very much important. Basic science और इंजीनियरिंग का पोर्शन रहेगा, यानी कि मान के चलिए फिजिक्स वगैरह का बेसिक्स, आप जैसे आप जनरल इंजीनियरिंग के लिए जो प्रिपरेशन करते हैं ना, कुछ कुछ उस तरीके का प्रिपरेशन है। देखिए ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, लाइन्स, ज्योमेट्रिक फिगर्स, और इसके अलावा work, power, energy, weight, density, mass, basic electricity, इस टाइप के सारे के सारे पोर्शंस कवर करके बनता है इसका सी सेक्शन, ठीक है, this is important. फिर पार्ट बी का सिलेबस क्या होगा, वो तो क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा भाई, ठीक है। तो पार्ट बी सिर्फ क्वालिफाइंग टेस्ट है नेचर में, तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। इसका सिलेबस जो है वो भी इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर गिवन है कि D G T dot G O V dot in, ठीक। तो ये गवर्नमेंट के इस वेबसाइट से आपको मिल जाएगा, directorate general of training G O I के इस वेबसाइट के हिसाब से है, जो बेसिकली आपके I T I trades या उसके क्वालिफिकेशन के आधार पे बेस्ड रहेगा। तो ठीक, देखिए डिग्री या डिप्लोमा कैंडिडेट जो है उनको क्या करना पड़ेगा, एक ट्रेड सेलेक्ट करना पड़ेगा from the list of trades listed below against their engineering discipline. तो वहां पे I T I जो है वो सबसे बेसिक क्वालिफिकेशन है जिसके लिए वैकेंसी है, लेकिन अगर आप डिग्री कैंडिडेट हैं या डिप्लोमा कैंडिडेट है तो आपको भी वहां से एक ट्रेड सेलेक्ट करना होगा। आप जिस ट्रेड से इलेक्ट्रिकल से बिलोंग कर रहे हैं तो आप उससे जुड़ा हुआ सेलेक्ट करेंगे इसमें, ठीक है। क्वालिफिकेशन देखिए क्लियरली मेंशन्ड है, electrical engineering and combination of various streams of electrical engineering. Trade में आप इनमें से ट्रेड जो है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, वैसे इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल, ठीक है, ये लोग जो है वो एलिजिबल रहेंगे। Then उसके बाद कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, सी बैट टेस्ट जिसको बोलते हैं, ठीक। अब सी बैट में किन को बुलाया जाएगा, जितनी वैकेंसी है उसके आठ गुना लोगों को वहां पर बुलाया जाएगा, ठीक है। तो number of A L P vacancies जितनी भी अपने पास अवेलेबल है जोन वाइज, ठीक है। तो On the basis of their marks in part A of C B T two. C B T two के पार्ट ए में आपने जो स्कोर किया है उसके हिसाब से आपका जो मेरिट लिस्ट बनेगा उसके हिसाब से आठ गुना लोगों को बुलाया जाएगा सी बैट देने के लिए, ठीक है। अब सी बैट जो है कंप्लीटली एप्टीट्यूड टेस्ट वाला जो पोर्शन है वो है, ठीक है। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को अपना विजन सर्टिफिकेट उस पोर्शन पे आपको प्रोवाइड करना रहेगा और test battery section of C BAT जो है वो सेपरेटली क्वालिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको सेपरेटली क्वालिफाई करना पड़ेगा। क्वालिफाइंग मार्क्स जो है उसका डिटेल भी आप देख सकते हैं, part A of C B T two and thirty percent weightage for the score. Seventy percent weightage will be given for the marks obtained in part A of C B T two और थर्टी परसेंट वेटेज जो है जो सी बैट में आप स्कोर किए वो, तब उसके हिसाब से आप डी वी और डी वी के बाद फिर मेडिकल के लिए जो है वो पहुंचेंगे, ठीक। तो थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो एक के बाद एक सीक्वेंशियल प्रोसेस है, बट वैकेंसी काफ़ी सारा है। अब ये देखना है हमको कि जोन वाइज कितनी बाइफर्केशन है, तब जाके आपका जोन का डिसीजन जो है वो क्लियर होगा। इतने सारे जो वेबसाइट्स आपको गिवन है वो अलग अलग जोन के वेबसाइट्स हैं, अपने अकॉर्डिंग आप उस जोन की वेबसाइट जो है उसको विजिट कर सकते हैं। जनरल गाइडलाइन जो है I believe कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब आपको मैं मेन डिटेल जो है उस पर भी एक बार ले आता हूँ, ठीक है। अब देखिए जोन वाइज आपको गिवन है यहाँ पर एब्रीविएशन कौन कौन से जोन के लिए क्या क्या यूज किया गया है, ठीक। अब देख लीजिए पोस्ट जो है वो अलग अलग जो है सेक्शन वाइज उसको एक बार देख लेते हैं इसमें क्या क्या चीज़ है। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन A L P की अगर हम लोग देखें, चलिए ठीक है यहाँ से देखना शुरू करते हैं। पोस्ट वाइज पैरामीटर्स, तो पैरामीटर्स यहाँ पे आपको गिवन है। देखिए यहाँ पे matriculation, S S L C plus course completed act, apprenticeship in the trade, उस हिसाब से भी I T I वालों के लिए देखिए diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile engineering, या फिर आपने अगर डिग्री किया हुआ है, degree in the engineering discipline as above will also be acceptable in lieu of diploma in engineering. तो डिग्री वाले कैंडिडेट भी जो हैं वो डिप्लोमा के तौर पे यहाँ अप्लाई कर सकेंगे। अब देखिए जोन वाइज वैकेंसी की बात करते हैं। Ahmedabad zone W R western region पे आ जाएगा, अनरिजर्व की पचानवे यहाँ पे सीट है टोटल। टोटल अगर देखा जाए सब कुछ मिला के तो दो सौ अड़तीस सीटें यहाँ पे। ऐसे ही अजमेर, बेंगलोर, भोपाल, ठीक है, इधर देख सकते हैं आप, ये पूरी वैकेंसी की डिटेल्स हैं। सबसे ज्यादा आपको दिखाई देगा एस ई सी आर में, बिलासपुर रीजन में, और सी आर रीजन पे एक सौ चौबीस, एस ई सी आर पे एक हज़ार एक सौ बानवे के आसपास यहाँ पर दिखाई देगा आपको, ठीक है। ऐसे सब अलग अलग जोन्स का गिवन है टोटल। पाँच सौ उनसठ आपको सिकंदराबाद जोन एस सी आर में भी आ, मिलेगा, और वैसे दो सौ इकतालीस आपको प्रयागराज रीजन जो है वहां पर भी मिल जाएगा, ठीक है। पटना में भी आप देख सकते हैं अड़तीस, मुजफ्फरपुर में भी कुछ कुछ जोन्स में कम भी है, कुछ जोन में ज़्यादा भी है। आपकी अपने अकॉर्डिंग किसी भी जोन पर अप्लाई कर सकते हैं, बस ध्यान दीजिएगा कि एग्जामिनेशन जो है आपको उसी अकॉर्डिंग उस जोन पर जो है वो प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। चलिए ठीक है, सो this was all. यहाँ पर कुछ डिटेल्स और दिए हुए हैं, आप चाहें तो इस पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इस वीडियो के साथ इस पी डी एफ को पिन कमेंट में पिन कर दूंगा, तो उसकी लिंक से आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये थी R R B A L P की कंप्लीट डिटेल, सब्जेक्ट्स की कौन कौन से सब्जेक्ट जो है वो आपको प्रिपेयर करने हैं और कैसे आप इसकी प्रिपरेशन करेंगे, और इसके बारे में डिटेल्स और इसके बारे में डिस्कशन, इसकी प्लानिंग, ये सारा कुछ आपको इस चैनल पर मैं प्रोवाइड करता रहूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं आप सभी सब नेक्स्ट वीडियो में। Take care all my dear students and thank you so much for watching this video. मस्त तरीके से पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।